अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, कैसे आप सब लोग? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खुशबाश होंगे और अपने अपने घरों में खैर और आबाद होंगे। तो ये कल का ही कंटिन्यू व्लॉग है। तो यहाँ पर अभी हम जाने लग रहे हैं बाहर। तो छोटे खान ने, जैसे कि मैंने बताया था कि मैंने नाक में दम किया हुआ था और उन्हें डोसा इतना ज़्यादा पसंद है और घर पर भी वो खाते हैं, लेकिन बाहर भी जो है आराम से मिल जाता है, जब जी चाहे हम जाकर खा सकते हैं। तो यहाँ पर जो सामने मेरे घर के जो नया रेस्टोरेंट ओपन हुआ है तो वहाँ पे ये जाने की ज़िद कर रहे थे। तो मैंने जो है सोचा कि इनको जो है एक मरतबा ज़रूर वहाँ से खिला के ले आती हूँ। अभी इसको ओपन हुए शायद दो ही दिन हुए हैं लेकिन वहाँ पर जाने के बाद हमारे साथ जो है पोपट हो गया। <laughs> यानी कि शाम के बाद वहाँ पे जो है सब कुछ ख़त्म हो गया था, यानी उन्होंने जो है अपना होटल बंद कर दिया था, क्योंकि अभी तो ये ओपन हुआ है। तो ये इन्होंने जो है दो दिन बहुत ही जल्दी इसको क्लोज़ कर दिया था फिर। तो अभी हम वहाँ जाएंगे, पूछेंगे और वापस घर आएंगे। तो अभी मैं आपके साथ अपनी जो बैग्स की कलेक्शन है वो शेयर करूँगी। तो वैसे बहुत ज़्यादा है नहीं, लेकिन जितनी भी है मैं आपको बता देती हूँ। तो जिस दिन मैंने वार्डरोब क्लीन किया था तो ये सारे के सारे चीज़ें मैंने बाहर निकाल कर रखे थे और वापस मैंने इनको वैसे ही रख दिया था फिर कबर्ड में, क्योंकि ये बैग्स अगर वैसे ही रखते हैं तो इनके ऊपर कुछ ना कुछ चीज़ें आ जाती हैं, फिर ये फोल्ड होने लगते हैं। तो इस बॉक्स में ये परफेक्टली सेट होते हैं। तो यहाँ पर मैंने इनको इसी में रखा हुआ है जब से मैंने इनको लिया है। और इसमें से जो है जब बहुत सारे बैग्स मैंने यूज़ भी किए हैं, लेकिन ये जो जैसे नए थे वैसे ही मेरे पास ये रखे हुए हैं। अभी तक मैंने इनको इस्तेमाल नहीं किया और मैं जब भी इस्तेमाल करती हूँ तो वापस इस तरह से इनको बैग्स में डाल के इस बॉक्स में रख देती हूँ फिर। तो यहाँ पर ये दोनों बॉक्स में जो है थोड़े नए बैग्स थे और एक दो मेरे पुराने बैग भी थे। तो ये जो है बहुत ही ज़्यादा पुरानी बैग है मेरी, जैसा शादियों में लेके घूमते हैं ये उस टाइप की बैग है। तो यहाँ पर मैं इस तरह से इसको लेके घूम नहीं सकती हूँ, तो इस तरह से रखे रखे ही बेंड हो गई है। तो यहाँ पर बैग्स जो है मैं निकाल के दिखा रही हूँ आपको, क्योंकि मुझे जो है अच्छी तरह से इनको सेट करना था। तो यहाँ पर ये बहुत ज़्यादा पुरानी बैग है और मैंने इसको मैक्स से लिया था। तो मैक्स के बैग्स भी मुझे बड़े ही अच्छे लगते हैं, लेकिन जो बड़े बड़े जो बैग्स होते हैं वो मुझे अच्छे लगते हैं। तो ये सारे बैग्स हैं और इसके अलावा और भी तीन चार बैग्स मैंने दे दिए थे। तो ये जो ब्लैक बैग आप देख रहे हैं यहाँ पर, ये मैंने दे दिया था फिर, और साथ ही ये वाइट भी, और इसके अलावा भी मैंने दो चार बैग्स दिए हैं।
इतने ज़्यादा बैग्स होने की वजह से क्या हो गया कि मैं जो है इनको रोज़ रोज़ इस्तेमाल नहीं करती हूँ तो इस वजह से इनके जो ऊपर से स्किन निकलना शुरू हो गई थी। ये जो सारे के सारे बड़े बैग्स हैं, ये मैंने मैक्स से लिए थे और मैक्स में मुझे इस तरह के बैग्स बड़े ही अच्छे लगते हैं। तो मैं वहाँ से अगर मुझे कुछ अच्छा लगता है तो मैं ज़रूर लेती हूँ। तो माशाल्लाह से ये है मेरे सारे का सारा बैग्स collection और खानम के बैग्स भी रखे हुए हैं, लेकिन वो यहाँ पर मैंने जो है निकाले नहीं थे क्योंकि ये जो बैग्स हैं ये सिर्फ मैं यूज़ करती हूँ। और यहाँ पर माशाल्लाह से ये है मेरा बैग्स का collection. तो आपको ये मेरे बैग्स कैसे लगे ज़रूर बताइएगा। तो इसके बाद मैं इनको सब जो बॉक्स है उसमें डाल के रख दूँगी। तो इन सबको सेट करने के बाद मैंने जो है अपने घर के काम शुरू कर दिए थे फिर। और सबसे पहले मैंने जो है ब्रेड जो होती है उसको मैंने थोड़ा हवा लगने के लिए रखा हुआ था खुला करके, ताकि वो थोड़े से ड्राई हो जाएं और मैं इनका जो है Bread crumb बना लूँ। Bread crumb जो है रमज़ान में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं और भी दो तीन पाउंड ला के मैं Bread crumb बना कर रखूँगी इंशाल्लाह। फ़िलहाल तो मैंने एक ही मंगाई है, उसे मैं इस तरह से खुले करके रखूँगी। और ये एक मेरे पास ऑलरेडी था और पिछली मरतबा जो मैंने ब्रेड पिज़्ज़ा बनाए थे जो छोटे छोटे वाले, उसके जो साइड्स की कटिंग थी वो भी फ्रिज में रखी हुई है। तो वो सारे मिला के मैं जो है इन सबको ग्राइंड कर लूँगी फिर, और उसके बाद मैं इनको फ्रिज में रख दूँगी क्योंकि बाहर रखने से इसमें स्मेल आना शुरू हो जाएगी फिर। तो यहाँ पर मेरे सारे के सारे काम कंप्लीट हो गए हैं, बैग्स मैंने बॉक्स में डाल के रख दिए हैं। अभी मैं दोपहर के lunch की तैयारी कर रही हूँ क्योंकि शाम में मुझे बड़े सारे काम करने थे, इस वजह से मैंने जो है lunch tayar कर लिया था फिर। और ये जो है हम डिनर में भी खाने वाले थे क्योंकि डिनर बनाने की मेरे पास फिर हिम्मत नहीं होती है बहुत ज़्यादा काम करने के बाद। और वो बहुत ज़्यादा काम क्या है कि मैं आज जो है Barista बनाने वाली थी और Barista में आप सबको पता है कि कितना ज़्यादा काम होता है, कितनी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है। और यहाँ पर कोई मेरी हेल्प करने के लिए होते नहीं है, तो सारा का सारा काम मुझे ही करना पड़ता है फिर। तो इस वजह से मैंने जो है lunch और डिनर की तैयारी जो है आप मतलब साथ में ही कर ली थी। वो अलग बात है कि फिर हम लोग जो है डिनर में फिर डोसा खाने के लिए चले गए थे। आपको मेरे वीडियो में डोसे का नाम जो है, डोसे का जिक्र बहुत ज़्यादा सुनने में मिलेगा। और ये माशाल्लाह से मेरी खिचड़ी बनकर तैयार हो चुकी थी, बहुत ही मज़ेदार खिचड़ी बनी थी और एकदम परफेक्ट बनी थी अल्हम्दुलिल्लाह। कभी कभार ही मेरी जो है खिचड़ी या चावल वगैरह फ़ेल होते हैं, लेकिन ज़्यादातर ये एकदम परफेक्ट ही बनते हैं। तो यहाँ पर मैंने जो है छोटे खान के लिए चिकन की ग्रेवी बनाई थी और अपने लिए मैंने मटन की ग्रेवी बनाई थी, अपने और साहब और खानम के लिए, क्योंकि खानम वैसे चिकन ज़्यादा उनको भी पसंद नहीं आता है। तो ये माशाल्लाह से मैंने ग्रेवी बनाकर तैयार कर लिया है, बहुत ही लजीज और बहुत ही मज़े की बनी थी। तो इन सब चीज़ों की मैंने रेसिपीज़ वगैरह शूट नहीं की क्योंकि ये वैसे बेसिक सी ग्रेवी है, कोई इसमें ज़्यादा काम झाम है नहीं। तो वो मैंने बना लिया था यहाँ पर। और उसके अलावा मटन अभी बन रहा था, तो मैंने जो है सबसे पहले छोटे खान को जो है lunch लगा कर दिया था। और यहाँ पर भी मटन जो एकदम गल कर तैयार हो चुका था, तो मैं उसको जो इस पैन में ट्रांसफ़र करूँगी और उसके बाद हम इसमें जो है तेल, लाल मिर्च और धनिया पाउडर वगैरह डालकर इसको अच्छी तरह से पका लेंगे और ये जो है बड़ी ही मज़े की मटन ग्रेवी बनकर तैयार हो जाएगी। तो ये वही ग्रेवी है जिसे मैं हमेशा कहती हूँ आइडियो वाला <laughs> सालन।
तो ये झटपट बनने वाली है, बहुत जल्दी बनती है, इसीलिए मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। इसमें कोई काम, कोई ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है और जो लोग जो लोग बहुत ज़्यादा लेज़ी होते हैं, उनके लिए तो ये परफेक्ट ग्रेवी है मेरे हिसाब से। और यहाँ पर मैंने जब ये पक गया था, तेल ऊपर से अच्छी तरह से निकल गया था तो मैंने इसमें हरा धनिया ऐड कर दिया है। इसमें ज़्यादा कुछ भी डालना नहीं होता है, सिर्फ लाल मिर्च पाउडर होता है और धनिया पाउडर होता है। इसके अलावा ब्लैक पेपर जो होता है, काली मिर्च का पाउडर वो, और साथ ही हम इसमें थोड़ा सा गरम मसाला भी ऐड करते हैं। तो इन सब चीज़ों को मैंने अच्छी तरह से पका लिया था और माशाल्लाह से बहुत ही मज़े की लग रही है। तो आप भी जो है आ जाएँ खाने के लिए, लंच एकदम तैयार है। <laughs> तो ये जो है लंच करने के बाद मैं आ गई हूँ किचन में और किचन में आने के बाद सबसे पहले मेरा काम जो है वो है Barista बनाने का। तो यहाँ पर मैंने जो है पाँच किलो प्याज ली है, इसके बाद मैंने और पाँच किलो प्याज ली थी। सबसे पहले मैं जो है थोड़ा थोड़ा करके काम ख़त्म करती हूँ, जैसे कि ये पाँच किलो प्याज मैंने ली है तो इसको मैं सबसे पहले क्लीन करूँगी, इसको मैं जो है स्लाइस करूँगी, उसके बाद मैं नेक्स्ट जो प्याज मुझे बनानी है वो मैं ले लूँगी फिर। और यहाँ पर मैं जल्दी जल्दी इनके छिलके उतार कर इनको क्लीन करके इस तरह से मैं छन्नी में डालकर रखती हूँ, यानी दो तीन मरतबा इसको धोकर साफ़ करके, ताकि इसका पानी जितना भी है वो निकल जाए। तो पानी निकलने के बाद मैंने शाम में जो है बैठ कर इसको जो है इस तरह से स्लाइस कर लिया था स्लाइसर की मदद से। और मैं क्या करती हूँ कि सारी की सारी प्याज एक साथ बैठ के स्लाइस नहीं करती हूँ, जितनी मैंने स्लाइस की हुई होती है वो मैं तेल में डालती जाती हूँ और बाकी का जो है मैं यहीं पर बैठ के स्लाइस करने लगती हूँ। और इस तरह से मेरा काम जो है बहुत जल्दी हो जाता है, क्योंकि प्याज को मुझे बार बार बैठ के चम्मच से चलाना भी होता है, वरना वो नीचे से लग जाती है फिर। तो ये हम आ गए हैं शाम में डोसा खाने के लिए, बड़े ही मज़े का। और यहाँ पर ये इस तरह के डोसे बनते हैं। तो ये जो है यहाँ पे लिख के लगाए हुए होते हैं कि सौ टाइप के ये डोसे बनाते हैं, यानी हंड्रेड टाइप्स के। तो आपको जो चूज़ करना है आप वहाँ से देख के चूज़ कर सकते हैं। लेकिन हमने यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ मसाला डोसा खाया था, क्योंकि जब भी मैं इस किस्म के डोसे खाती हूँ जिसमें ये सारी चीज़ें डाल डाल के नहीं इस तरह से मैश करते हैं उसको मैशर की मदद से, तो मुझे जो है वो बिल्कुल अच्छी नहीं लगती है, क्योंकि उसमें जो है टाइप के कंकर आने लगते हैं, तो मैं उस टाइप का डोसा कभी नहीं खाती हूँ। तो यहाँ पर आने के बाद मैं, मतलब मैंने जो है आधी प्याज को जो है फ्राई कर लिया था और बीच में मैं बाहर चली गई थी। फिर आने के बाद मैंने अपना काम कंटिन्यू किया था और उसके बाद सारी की सारी प्याज मैंने फ्राई कर ली थी फिर। और माशाल्लाह से जितनी प्याज मैंने स्लाइस की थी उतने ही मार्क्स मेरे उंगलियों पर चढ़ गए थे, दोनों तीनों उंगलियों को जो है अच्छे खासे मेरे ज़ख़म लग गए थे फिर। लेकिन ये सब चीज़ें मुझे रोक नहीं सकती <laughs> तो मैं जो है कुछ भी हो जाए, चाहे मेरा काम जो होता है वो उसे मैं कंप्लीट करके ही रहती हूँ। तो यहाँ पर इस तरह से ज़िप लॉक बैग्स जो होते हैं उसमें मैं ये डाल कर रखूँगी, क्योंकि बार बार हम जो जब प्याज को खोलते हैं तो उसमें जो है हवा फिर पास होती है और वो प्याज जो है एकदम सॉफ्ट हो जाती है। तो इस तरह से आप बैग्स बना कर रखते हैं तो प्याज जो है आपकी बिल्कुल ही सॉफ्ट नहीं होती है, जितनी चाहे आप उसमें से थोड़ी सी क्वांटिटी निकाल सकते हैं। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बार बार खोलते रहेंगे, बंद करते रहेंगे तो प्याज आपकी जो है सॉफ्ट हो जाएगी। तो पहले जिसे मुझे इस्तेमाल करना होता है मैं इसी तरह से उसके पाउच बना कर रखती हूँ। तो ये जो मैं बॉटल लेके आई थी ये ख़ास मैं इसीलिए लाई थी ताकि मुझे इसमें Barista डाल के रखना है।
और ये मैं लुलु मार्ट से लेके आई थी। तो यहाँ पर ये सब कुछ तैयार हो चुका है। तो जब ये बॉटल भर गई थी तो मैं डोसा खाने के लिए गई थी। वापस आने के बाद फिर से मैंने पाँच किलो प्याज फ्राई किए, टोटल है दस किलो प्याज है। और शायद आपको यकीन ना आ रहा होगा क्योंकि ये बनने के बाद इतनी सी हो गई थी फिर। और यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह मुझे जो है बड़ा ही सुकून आया ये सब करके। और हमारी जो है रमज़ान की तैयारी यही होती है, इससे ज़्यादा हमारे यहाँ पर कुछ तैयारी नहीं करते हैं हिंदुस्तान में। जैसे कि अदरक लहसुन का पेस्ट, हरी मिर्च का पेस्ट होता है और गरम मसाले होते हैं। उसके अलावा ग्रॉसरी की जो भी शॉपिंग होती है, वेजिटेबल्स ख़रीदना होता है, वो सबसे ज़्यादा होती है यहाँ पर। चूँकि हिंदुस्तान में जो है चिकन से ज़्यादा मटन और बीफ खाया जाता है, तो इस वजह से यहाँ पर लोग ज़्यादातर चिकन की चीज़ें कोई खाते नहीं हैं, तो यहाँ पर बनती भी नहीं है, ना ही यहाँ पर स्टोर किया जाता है उस तरह से। तो ये था जी आज का मेरा बड़े ही मज़े का वीडियो। तो आज का आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। अपनी दुआओं में याद रखिए, लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए। अल्लाह आप सबको सेहत और तंदुरुस्ती दे, हर बलाएँ आफतें और मुसीबतों से बचाएँ। आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलामु अलैकुम।